हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का आज के वीडियो में स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ की साइंस के बारे में, जिसके अंतर्गत NCERT का जो नया सिलेबस लागू हुआ है राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा, जो क्लास टेंथ या फिर अन्य कक्षाओं के लिए जो NCERT का नया सिलेबस लागू किया गया है उनकी दोस्तों बात करते हैं। तो उसमें आज अपन बात करें क्लास टेंथ के साइंस सब्जेक्ट के बारे में कि NCERT के सिलेबस में किस प्रकार का दोस्तों परिवर्तन किया गया है और परिवर्तन करके उसमें कौन-कौन से पार्ट को ऐड किया गया है। दोस्तों ये तो आपकी रही साइंस की किताब बुक्स, ये आपकी साइंस की क्या है, क्लास टेंथ की बुक है। आगे देखते हैं इसमें कौन-कौन से सिलेबस को परिवर्तन करके, यानी कि कितना सिलेबस में परिवर्तन किया है। और दोस्तों सुनिए, बाकी अगर आप सो, सोशल साइंस है आपके, इंग्लिश है, हिंदी है, संस्कृत है, उसकी अगर आप बुक्स डाउनलोड करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दी हुई है, वहाँ से आप जो अन्य किताबें हैं उनको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं साइंस में, हाँ ये तो इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, देखते हैं कितना परिवर्तन किया है वर्तमान की किताब से। अभी दोस्तों मैं लेना ला रहा हूँ आपके समक्ष इंडेक्स। ये देखिए, ये अपने पास में क्लास टेंथ का जो साइंस का सिलेबस है, देखिए उसमें कौन क्या क्या है। सबसे अपना पहला अध्याय है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। और देखिए दोस्तों, जो पहले जो अपने पास में जो पहले की बुक्स थी उसमें दोस्तों पहले ही बायोलॉजी का पोर्शन था, लेकिन उसको हटा के वर्तमान जो NCERT की बुक्स है उसमें लगा दिया गया है क्या, केमिस्ट्री का पोर्शन। यानी कि पहले आपको साइंस में केमिस्ट्री पढ़नी होगी, उसके बाद में आपको बायो पढ़नी होगी, उसके बाद में आपको फिजिक्स पढ़नी होगी। देखिए पहला पार्ट आपके रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण यानी कि केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन। और फिर आपके पास में दूसरा अध्याय है अम्ल क्षार एवं लवण के बारे में, एसिड बेस एंड साल्ट के बारे में। तीसरा मेटल एंड नॉन मेटल यानी कि धातु और अधातु। चौथा पार्ट आपके कार्बन है उसके यौगिक। पांचवा आपके पास में तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण। फिर यहाँ तो देखिए पांच अध्याय तक आपके पास में केमिस्ट्री का पोर्शन हो गया। फिर आपके पास आ जाती है बायोलॉजी यानी कि जैव प्रक्रम, फिर नियंत्रण एवं समन्वय, जीव जनन कैसे करते हैं, आनुवांशिकता एवं जैव विकास। ये आपके दोस्तों चार पार्ट आपके बायोलॉजी के हैं। फिर आती है आपकी फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान। देखिए इसमें कौन कौन से पार्ट है आपकी, तो दसवां पार्ट है ये फिजिक्स का है, प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन, मानव नेत्र एवं रंग बिरंगा संसार, बारहवां अध्याय आपके विद्युत, तेरहवां विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। ये दोस्तों आपके क्या है, फिजिक्स के टॉपिक है। और तीन पार्ट आपके और दिए हुए हैं, ऊर्जा के स्रोत, हमारा पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन। यानी कि ये दोस्तों आपके पास में क्या हुआ, जो टेंथ का सिलेबस है उसमें देखिए फिर आपका दिया हुआ भारत का संविधान, इसको छोड़िए। फिर आपके देखो ये आपके अध्याय प्रारंभ हो रहे हैं, यानी कि इस प्रकार के आपकी नई बुक्स है दोस्तों, बहुत शानदार बुक्स है, आप इसको पढ़ सकते हैं घर बैठे।
यानी कि इसमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट दिए हुए हैं, यानी बालक खुद इसको समझ सकता है। आप देख सकते हैं, देखो किस प्रकार की, यानी कि यहाँ पे मतलब कोई भी अगर क्वेश्चन है तो उसको क्वेश्चन को बहुत शानदार तरीके से एक्सप्लेन किया गया इस बुक्स के अंदर ही। ये देखिए, ये माना कि क्या अपने पास में, जैसे माना कि इस टॉपिक देते हैं तो ये है अपने पास में रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित करना। देखिए बालक स्वयं, हाँ ये रहा रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण का महत्व। देखिए इसके अंदर फिर आपको नीचे प्रोसेस दिया हुआ है कि किस प्रकार इसको अपन संतुलित कर सकते हैं। यानी कि देखिए सबसे पहले आपको दिया हुआ है रासायनिक समीकरण को चरण एक देखिए, फिर चरण दो, फिर चरण तीन, फिर चरण चार, पाँच करके ऐसे आपको एक्सप्लेन किया गया कि बालक बिना अध्यापक की सहायता से इसको काफ़ी हद तक समझने का प्रयास कर सकता है। बहुत सारे स्पष्ट फिर दोस्तों आपको इनमें से छोटे छोटे क्वेश्चन दिए हुए हैं, क्या आपने वो टॉपिक आपका क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। अगर वो आपका टॉपिक क्लियर हुआ है तो आपको इसमें से क्वेश्चन के उत्तर आने चाहिए, आंसर आने चाहिए। फिर देखो ये संयोजन रिएक्शन का भी आपको एक्सपेरिमेंट दिया हुआ, जल के साथ कैल्शियम ऑक्साइड की अभिक्रिया से बुझे हुए सोने का निर्माण करना, बिल्कुल सही बात है। कोयला कहते नहीं कि बहुत शानदार आपकी बुक्स है दोस्तों, पढ़िए। और अगर बाकी आप बुक्स जो साते हैं, माना कि सातवीं आठवीं क्लास की जो भी आप बुक्स आते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ से आप उस बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तो होगी अपने साइंस की बात। अगर आप चाहते हैं सर हमें मैथ की किताब चाहिए तो भी मैं आपको वीडियो बना के उसका अपलोड कर दूंगा कि मैथ में क्या क्या परिवर्तन हुआ। यह आपके दूसरा पार्ट है एसिड बेस एवं साल्ट के बारे में, और देखो काफ़ी बड़ा पार्ट है, काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट इसमें आपको दिए हुए हैं, यानी कि परखनली से किस प्रकार एसिड बेस कन्वर्ट होता है, सबको आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। और फिर आपके तीसरा पार्ट, तीसरा पार्ट है आपके, ये आप देख सकते हैं, देखो बहुत शानदार तरीके से एक्सप्लेन किया गया है। तीसरा पार्ट देखिए, तीसरा पार्ट आपके पास में है धातु एवं अधातु। इस प्रकार दोस्तों, दोस्तों आपके पास में कुल कितने पार्ट है? कुल आपके पास में लगभग सोलह सत्रह पार्ट होंगे इसमें। पहले वाली बुक्स के अंदर कुल उन्नीस पार्ट थे, लेकिन इसमें आपके पास में कितने पार्ट है? यह सोलह पार्ट है। तो ये सोलह पार्ट की बहुत शानदार साइंस की बुक है। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप बाकी वाली बुक्स आते हैं तो आप उसको वीडियो की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।